अस्सलाम वालेकुम students, welcome to the Students Platform. आज हम पढ़ेंगे PSY403 के लेसन नंबर 16 को। तो आइए स्टार्ट करते हैं। एट्रीब्यूशन, व्हाट इज़ एट्रीब्यूशन, पहले ये देखते हैं। Attribution is the process by which people use information to make interferences inferences about the causes of behaviors and events. Past experiences की बुनियाद पर लोगों का फ्यूचर बिहेवियर प्रिडिक्ट करना और इस बात का अंदाज़ा लगाना कि दूसरे बंदे के एक स्पेसिफिक बिहेवियर की रीज़न क्या है, एट्रीब्यूशन कहलाता है। इस कंसेप्ट को हम नेक्स्ट 3-4 Lectures के अंदर डिटेल से पढ़ेंगे। Attribution theory. Attribution theory is the area of psychology concerned with when and how people ask why question. मतलब क्यों, वाई, जब लोग वाई का सवाल पूछते हैं ना तो वो कंसर्न होता है वर्ड एट्रीब्यूशन से। फ्रिट्ज हेडर जो है इसने कहा था कि people are motivated by two primary needs. पहली, लोग दुनिया के लिए एक डिसऑर्गेनाइज्ड या ना समझ आने वाले व्यू नहीं रखना चाहते। लोग सोशल इवेंट्स को, सोशल इंटरेक्शंस को जानना चाहते हैं और इनकी एक्सप्लेनेशन चाहते हैं, और वो चाहते हैं कि वर्ल्ड इनके सामने एक ऑर्गेनाइज शक्ल में हो। सेकंड चीज़ ये कि लोग चाहते हैं कि इनका माहौल पर कंट्रोल हो। एक बंदा जिस तरह बिहेव कर रहा है, दूसरा बंदा चाहता है कि इसका बिहेवियर भी इसके मुताबिक हो। द लोकस ऑफ कॉजेलिटी, कोई भी शख्स कोई काम करता है तो इसके वो काम करने की वजह क्या है। Heider gives two kind of attribution, internal and external. Internal को पर्सनल एट्रीब्यूशन भी कहते हैं, यानी इंसान का बिहेवियर इसके internal traits, moods, attitudes, abilities की वजह से। और एक्सटर्नल एट्रीब्यूशन और सिचुएशनल एट्रीब्यूशन, यानी इंसान का बिहेवियर इसके माहौल की वजह से या दूसरे लोगों के साथ इंटरेक्शन की वजह से या किसी भी एनवायरमेंटल सिचुएशन की वजह से। Stability and controllability, stable and unstable के बारे में वेनर ने कहा था कि there are also stable and unstable causes, there are external and internal causes, there are controllable and uncontrollable causes. पहले सबसे वो डिस्कस कर रहा, बता रहा है अनकंट्रोलेबल, कंट्रोलेबल वर्सेस अनकंट्रोलेबल। कुछ चीज़ें हमारे कंट्रोल में नहीं होती। मसलन आप एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं, ये कंट्रोलेबल है, कुछ चीज़ें हमारे कंट्रोल में होती हैं, वो एग्ज़ाम की तैयारी हम कर सकते हैं, जितनी चाहे जितना पढ़ाई करना चाहे कर सकते हैं। जो अनकंट्रोलेबल चीज़ है वो है हमारा आईक्यू। हमारा आईक्यू लेवल ऑटो पे जितना है उतना ही है, हम उसको कम या ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन उस हिसाब से, उस चीज़ से, उस स्पीड से हम तेज़ नहीं कर सकते जिस हिसाब से हमारे कंट्रोल में स्टडी है। मेयर और कोयल ने कहा था जब हम किसी के बिहेवियर को जानना चाहते हैं तो हम तीन चीज़ों को देखते हैं। नंबर वन, यहाँ पे मेयर को कोयल के ओ ई बी एल है, इसको आप जैसे आपको Easy लगता है आप लोग पढ़ लें। तीन चीज़ें उन्होंने कहा, जब हम किसी के किसी के बिहेवियर को जानते हैं तो हम तीन चीज़ों को देखते हैं। नंबर वन, क्या ये इसकी के कंट्रोल में था? नंबर टू, क्या ये इसकी अपनी ज़ात की वजह से हुआ है? या नंबर थ्री, सिचुएशन की वजह से हुआ है? आगे एक टेबल है, इसको हम स्किप करेंगे। Correspondent interference theory, Jones and Davis ने ये थ्योरी दी थी। अगर हम एक इंटरेक्शन में बंदे के बारे में गलत गुमान कर लेते हैं, पहले इंटरेक्शन में अगर गलत गुमान कर लेते हैं तो कि इसने हमारे साथ रूडली बिहेव किया है, लेकिन अगर बार बार इस बंदे से इंटरेक्शन हो और बाद में इस बंदे का बिहेवियर ठीक हो जाए तो हम समझ जाते हैं कि पहले किसी सिचुएशन की वजह से इस बंदे का बिहेवियर ठीक नहीं था, लेकिन इंटरनली इस बंदे का बिहेवियर जो है वो बहुत अच्छा है। When we make dispositional attribution, किसी बंदे के बिहेवियर को जज करने के लिए आमतौर पर हम अपने माइंड में कुछ रूल सेट कर लेते हैं और अपनी इन्हीं के मुताबिक बंदे को जज करते हैं। ये तीन चीज़ें बीच में सोशल डिज़ायरेबिलिटी है, चॉइस है और नॉन कॉमन इफेक्ट्स हैं। अगर आपको एक सोशल एंड डिज़ायरेबल बिहेवियर नज़र आता है किसी में तो आप कंसिडर कर लेंगे कि ये इंटरनल और स्टेबल कॉजेज़ की वजह से है। मिसाल, अगर एक बंदा कहता है कि एल्डर्स की रिस्पेक्ट करनी चाहिए, अभी हमें नहीं पता कि वो बंदा अपनी पर्सनल लाइफ में कैसा है, वो सिर्फ खुद को अच्छा साबित करने के लिए ये बात कह रहा है या फिर वाकई वो एल्डर्स की रिस्पेक्ट करता है। इससे हम इंटरनल एट्रीब्यूशन नहीं कहेंगे। लेकिन एक बंदा दूसरे से हट कर बात करता है, मसलन एग्जांपल देने के लिए मैं कह रहा हूँ कि वो फ़र्ज़ करे कहता है कि बड़ों का एहतराम नहीं करना चाहिए, हमारे जहन में फ़ौरन आ जाएगा कि ये बंदे की खुद की परसेप्शन है, इसे हम इंटरनल एट्रीब्यूशन से रिलेट करेंगे। द कोवेरिएशन मॉडल कैली ने दिया था कोवेरिएशन मॉडल। एक चीज़ की वजह से दूसरे में तब्दीली आना कोवेरिएशन कहलाता है। Behaviour occurs when a specific reason occurs, behaviour not occurs when a specific reason not occur. मिसाल है, एक वाइफ शौहर के लेट घर आने पर नाराज़ होती है अगर वो दूसरों के साथ दोस्तों के साथ बैठ कर आए तो, लेकिन अगर काम की वजह से लेट आ जाए तो वो नाराज़ नहीं होती। यहाँ से देखें discounting and augmentation principle. There are two principles when multiple causes, यानी अगर एक से ज़्यादा वजूहात हों तो कौन सी ज़्यादा अहम होगी। पहली है डिस्काउंटिंग प्रिंसिपल, एक कॉज को रिजेक्ट कर दिया जाता है और अगर इसके साथ दूसरी कॉजेज हों तो उनमें से किसी एक कॉज को सिलेक्ट कर लिया जाता है। मिसाल, एक बच्चा एग्जाम में फेल हो गया क्योंकि इसने तैयारी नहीं की थी, लेकिन वो इस वक्त बीमार भी था, तो हम इसको छोड़ देंगे इस चीज़ को कि उसने तैयारी नहीं की, हम इसकी इंटरनल डिस्पोजिशन को छोड़ देंगे, हम ये नहीं कहेंगे कि ये नालायक था क्योंकि वो बीमार था। ऑगमेंटेशन प्रिंसिपल क्या है?
अगर कोई चीज़ किसी बिहेवियर को रोक रही है लेकिन फिर भी वो हो गया तो इसका मतलब है कि इस चीज़ के कॉज की किल्लत की अहमियत है। मिसाल, एक बच्चा बीमार होने के बावजूद इम्तहान में कामयाब हो गया, यानी बच्चा इंटरनल कॉज की वजह से कामयाब हुआ, जबकि एक्सटर्नल सिचुएशन फैक्टर जो है था वो अनफेवरेबल थे। असेसिंग कोवेरिएशंस, यहाँ तक हम डिस्कस करेंगे, ये आगे टेबल है उसको नहीं हम देखेंगे। असेसिंग कोवेरिएशंस के अंदर तीन चीज़ें हैं। पहले तो कॉजेज जो हैं वो इंटरनल भी होती हैं और एक्सटर्नल भी होती हैं। वो सर्दी की वजह से ना थोड़ा गला ख़राब है, मौसम चेंज हो रहा होता है ना जिस टाइम, तो बंदे का गला ख़राब हो जाता है और मुसलसल फिर बोलना पड़ता है तो ज़्यादा मसला बनता है। तो चलें फ़िलहाल ये Lecture तो कंप्लीट करते हैं ना। मैं बता रहा था कि कॉजेज जो हैं वो इंटरनल भी होती हैं और एक्सटर्नल भी होती हैं और हम इनमें रिलेशन देखते हैं। एक्सटर्नल कंडीशंस एंटिटी है, इवेंट, सर्कमस्टांसेस एंड सिचुएशन। दूसरी चीज़ है, इन पॉइंट्स को देखें। नंबर वन पॉइंट है consensus information. Your view in sense like others, in मतलब योर व्यू इज सेम, आपका व्यू जो है दूसरों की तरह सेम है, जो दूसरों का व्यू है आपका है। अगर आप कहते हैं कि क्लास में फलां लड़का अच्छा नहीं है और बाकी क्लास वाले भी लड़के जो है वो भी यही कहते हैं कि ये लड़का अच्छा नहीं है, तो इसमें आपको कोवेरिएशन की ज़रूरत नहीं होती क्योंकि मल्टीपल एविडेंसेस मौजूद होते हैं। नंबर टू है कंसिस्टेंसी इंफॉर्मेशन। अगर एक बंदा आपसे रूड बिहेव करता है तो हो सकता है इस टाइम सिचुएशन ऐसी हो, लेकिन आपका बार बार इस बंदे से इंटरेक्शन होता है और वो रूड ही रहता है, तो इसका मतलब है वो बंदा इंटरनली ऐसा है। नंबर थ्री, आखिरी पॉइंट जो है डिस्टिंक्टिवनेस इंफॉर्मेशन। एक बंदा हर दफ़ा एक तरह नहीं बिहेव करता। अगर वो केयरलेस है, यानी वो एक चीज़ का ख्याल नहीं रखता और इसी तरह वो दूसरी चीज़ों का भी ख्याल नहीं रखता, तो ये चीज़ इस बंदे को दूसरों से डिस्टिंक्ट कर देती है। व्यूअर्स, ये था आपका लेसन नंबर 16 PSY 403 का। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ आ गई होगी। बीच में व्यूअर्स थोड़ी सी डिस्टर्बेंस हो गई जिसकी वजह से शायद आप लोगों को का ध्यान जो है डिस्ट्रैक्ट हुआ हो, लेकिन फिर भी मैंने कोशिश की है कि क्लियर कर दूँ आपके सामने हर चीज़। तो मिलते हैं इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट लेसन लेक्सन sorry lecture 17 के साथ। टिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।